नमस्कार, आप सभी का स्वागत है। मैं Dr. Anju Ojha आज आपको कृषि को प्रभावित करने वाले प्राकृतिक कारकों के बारे में बताने जा रही हूँ। कृषि को प्रभावित करने वाले प्राकृतिक कारकों में भूप्रदेश, धरातल और ऊंचाई, जलवायु तथा तापक्रम का अध्ययन हम इसके पूर्व के वीडियो में कर चुके हैं। आज हम उसके आगे के कारकों के बारे में अध्ययन करेंगे। तो उसमें नेक्स्ट कारक है सूर्य प्रकाश। पौधों में प्रकाश संश्लेषण के घटित होने में प्रकाश का योगदान महत्वपूर्ण होता है। किसी फसल के परिपक्व बनने में लगा समय वहाँ दिन की अवधि यानी फोटोकाल की अवधि पर निर्भर होता है। तो जो फोटोसिंथेसिस की क्रिया है उसके द्वारा पौधे आगे की तरफ बढ़ते हैं या ऐसे कहेंगे उनमें डेवलपमेंट होता है। ये भोजन बनाने की क्रिया होती है और फसल के परिपक्व बनने में जो समय लगता है वो दिन की अवधि यानी फोटोकाल की अवधि पर निर्भर करता है कि कोई फसल कितने दिन में परिपक्व होती है। अतः कहाँ किस जाति का पौधा अथवा फसल उत्पन्न की जाए इसका आकलन व चयन वहाँ सूर्य प्रकाश की अधिकतम प्राप्त ऊर्जा के सदुपयोग पर आधारित होता है। तो किस क्षेत्र में किस जाति का पौधा या किस ब्रीड का पौधा उत्पन्न हो सकता है या किया जा सकता है, ये सूर्य प्रकाश पर निर्भर करता है। सामान्यतः ग्रीष्म काल की तुलना में शीत ऋतु में रोपी गई फसल को परिपक्व बनने के लिए कैलेंडर वर्ष के अधिक दिनों की आवश्यकता होती है। तो ये हमने यहाँ देखा कि शीतकाल में जो फसल बोई जाती है उसको परिपक्व होने में दिन अधिक लगते हैं। उसका कारण क्या है, उस समय शीतकाल में सूर्य प्रकाश की जो अवधि होती है वो कम समय के लिए प्राप्त होती है। ऐसे क्षेत्रों में जहां आकाश में मेघाच्छादन सामान्य घटना है वहां उपलब्ध प्रकाश की मात्रा घट जाती है और फसल की परिपक्वता व उसकी कटाई संदेहास्पद बनी रहती है। ऐसे क्षेत्र जहां जो कि हमेशा बादलों से घिरे हुए रहते हैं वहां भी प्रकाश की मात्रा घट जाती है। मेघाच्छादन तथा अत्यधिक वर्षा दोनों ही दोहरी उपज में बाधक होती है। तो कि यदि किसी क्षेत्र में बादल से अधिक घिरा हुआ क्षेत्र है या वर्षा भी अधिक हो रही है तो वहाँ पर एक साल में जो दोहरी उपज होती है वो बाधक हो जाती है। अगला कारक है पाला। उच्च अक्षांशों व ऊंचाइयों पर पाला फसलों की उत्पादकता को सीमित करने वाला महत्वपूर्ण कारक है। तो पाला भी क्या है, फसलों के उत्पादन को प्रभावित करने वाला कारक है। किसी प्रदेश में उपलब्ध पाला रहित अवधि वहाँ बीजारोपण, प्रस्फुटन, अंकुरण, फलन, परिपक्वन तथा फसल काटने आदि की तिथियों को प्रभावित करती है। तो जो पाला है वो भी बीजारोपण से लेकर के उसके परिपक्वन तक की सभी स्टेज को प्रभावित करता है। पाला पड़ने की घटना प्राय भूमध्य रेखीय निचले मैदानी व उष्णकटिबंधीय प्रदेशों के किसानों को नहीं झेलनी पड़ती है, क्योंकि वहाँ क्या होता है, टेम्परेचर अधिक होता है, इसलिए पाले की जो स्थिति है वो पैदा ही नहीं होती है।
यहाँ आप इस स्लाइड पे देख पा रहे हैं कि पाला किस तरह से पड़ता है, उसकी सिचुएशन को दर्शाया गया है। जैसे जैसे उच्च अक्षांशों की ओर बढ़ते हैं, पाला रहित अवधि घटती जाती है। उच्च अक्षांशों यानी जैसे जैसे हम ध्रुवों की तरफ जाएंगे, पाला रहित अवधि जो है वो घटती जाती है। धरातलीय पाला प्राय अंकुरित बीजों को प्रभावित नहीं करता है, परंतु प्रस्फुटित कोपले पाले को सहन नहीं कर पाती और नष्ट हो जाती हैं। पाले से प्रभावित क्षेत्रों में अनुकूलन करने हेतु ऐसी फसलों का चयन आवश्यक आवश्यक है जो पाला सहन करने की शक्ति रखती है। यानी आजकल बहुत सारी ब्रीड ऐसी आती है जो पाले को सहन करने की शक्ति भी रखती है। नेक्स्ट है आर्द्रता। तापक्रम की भांति ही फसल के विकास की अनुकूलतम आर्द्रता संबंधी दशाएं भी निर्धारित है। यानी फसल को जैसे तापक्रम प्रभावित करता है, वैसे आर्द्रता भी प्रभावित करती है। मिट्टी में आवश्यकता से अधिक जल भी वहाँ की रासायनिक व जैविक प्रक्रियाओं में बदलाव उत्पन्न कर देता है और ऑक्सीजन की मात्रा को सीमित बनाकर ऐसे मिश्रणों का निर्माण करता है जो पौधों की जड़ों को विषाक्त बना देते हैं। तो आवश्यकता से अधिक यदि पानी है तो वो भी पौधों की जड़ों को विषाक्त बना देते हैं। अतः मिट्टी में आवश्यकता से अधिक जल पौधों के विकास को अवरुद्ध बना देता है। अब हम नेक्स्ट बात कर रहे हैं अनावृष्टि या सूखा। यानी अनावृष्टि का मतलब होता है जितनी वर्षा हमें डिमांड होती है उससे कम वर्षा हो। प्रदेश में भूमि उपयोग और फसलों का अनावृष्टि अथवा सूखे के कारण भयंकर विध्वंस होता है। अनावृष्टि से मिट्टी खेतों में शुष्क बन जाती है। शुष्क मिट्टी में वाष्पोत्सर्जन और वाष्पीकरण के लिए आवश्यक जल भी शेष नहीं रह जाता। ऐसी सूखी मिट्टी से फसल नष्ट होना प्रारंभ हो जाती है, क्योंकि फसल को मिट्टी से आर्द्रता पहुंचना बंद हो चुका होता है। तो जहां सूखे की कंडीशन होती है वहां फसलों को आर्द्रता नहीं मिल पाती है, जिस कारण वो नष्ट हो जाती हैं। यहाँ आप देखें इस स्लाइड पर सूखे की कुछ स्थितियों को दर्शाया गया है। इस स्लाइड में drought prone area in India को दर्शाया गया है कि जो सूखे से ग्रसित क्षेत्र हैं वो राज भारत में कौन-कौन से हैं, उनको यहाँ पर इस स्लाइड में दर्शाया गया है। भारत के सूखाग्रस्त क्षेत्र राजस्थान, महाराष्ट्र, गुजरात, मध्य प्रदेश, आंध्र प्रदेश और कर्नाटक राज्यों में हैं। घोर सूखे से ग्रस्त क्षेत्र विश्व में साहेल प्रदेश है, जो अफ्रीका महाद्वीप के एक सिरे से दूसरे सिरे तक मौरितानिया, माली, नाइजर, चड, सूडान और इथोपिया में विस्तृत है। और यहाँ आप इस स्लाइड पे देख रहे हैं अफ्रीका के साहेल प्रदेश को दर्शाया गया है कि जो कि घोर सूखे से ग्रस्त क्षेत्र है। इसी के साथ ये विषय यहीं समाप्त होता है और इसके आगे का जो प्राकृतिक कारकों का अध्ययन है वो हम अपने अगले वीडियो में करेंगे, तो क्योंकि ये प्राकृतिक कारकों का जो अध्ययन है वो बहुत ही विस्तृत है, इसलिए इसको किसी एक वीडियो में सीमित कर पाना संभव नहीं है। अतः अंत में आप सभी का धन्यवाद।